नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने स्मार्टफोन के अंदर डिलीट हुए फोटोज वीडियोस को कैसे रिकवर करेंगे। अगर आपके भी स्मार्टफोन से फोटोज वीडियोस डिलीट हो गए हैं और आप अपने डिलीट हुई फोटोज वीडियोस को वापस लाना चाहते हैं, रिकवर करना चाहते हैं, तो कैसे रिकवर करेंगे। तो चलिए आज की यह वीडियो आप ही के लिए काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहने वाली है, काफी नॉलेजेबल वीडियो रहने वाली है, काफी ज्ञानवर्धक वीडियो रहने वाली है। इस वीडियो के अंदर आपको काफी कुछ नया सीखने को मिलने वाला है, तो आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस हम हमारे चैनल के जरिए लाते हैं जो लोगों को भी पसंद आती है, आपको भी पसंद आती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो की हम अपने स्मार्टफोन से डिलीट हुए फोटोज वीडियोस को कैसे रिकवर करेंगे। तो आइए देखते हैं आज की ये वीडियो। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को एज ए सब्सक्राइब नहीं कराए तो यार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास वीडियो को जरूर पहुंचाएं। तो ये वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें, लेकिन वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के पास जरूर पहुंचाएं। तो आइए देखते हैं आज की ये वीडियो।
दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने डिलीट हुए फ़ोटोज़ को, वीडियोज़ को कैसे रिकवर करेंगे। अगर आपके फ़ोटोज़ वीडियोज़ ऐसे अगर डिलीट हो गई है और आप उन्हें डिलीट हुई फ़ोटोज़ वीडियोज़ को रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, तो कैसे रिकवर किया जाता है आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप हमारी ये वीडियो को कम्प्लीटली ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को एज ए सब्सक्राइब नहीं कराए तो यार आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के पास वीडियो को जरूर पहुंचाएं, क्योंकि हम हमारे चैनल पर ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, नॉलेजेबल वीडियोस, ज्ञानवर्धक वीडियोस पर डे लाते रहते हैं जो किसी ना किसी तरह से आपके काम आती है। तो आप हमारे चैनल की इन वीडियोस को कंप्लीटली जरूर देखें और चैनल अगर अभी तक आपने हमारा सब्सक्राइब नहीं कराए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों, अगर आपको अपने फोटोज़ वीडियोस को रिकवर करना है तो आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जो कुछ इस टाइप से आपके सामने यहाँ नजर आएगी। इसको आप इजी स्टेप्स में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है और ओपन करना है। फिर let's begin पर हमें क्लिक करना है, परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ से हमारे सामने यह एक ऑप्शन आ रहा है नीचे की ओर, इस वाले ऑप्शन को हमें क्लिक करना है और यहाँ से हमारी ये डीप स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगी। स्कैनिंग होने में थोड़ा लंबा समय लगेगा, थोड़ा लेंदी प्रोसेस है, ये स्कैनिंग काफ़ी लंबे समय तक होएगी। फिर आपके फ़ोटोज़, वीडियोज़, ऑडियोज़ धीरे कर करते सभी फ़ोटोज़, वीडियोज़, ऑडियोज़ आपकी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। चाहे आपके फ़ोटोज़ हों, वीडियोज़ हों, ऑडियोज़ हों, जो कुछ भी हैं आपके वो सभी यहाँ पर रिकवर हो गए हैं। अगर हमें फ़ोटोज़ को रिकवर करना है तो फ़ोटोज़ को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ऑडियोज़ को रिकवर करना है तो ऑडियोज़ को आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको रिकवर नाउ पर क्लिक करना है। रिकवर नाउ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर इसके सामने ये, ये यहाँ से इनकी प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ेगी, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिल जाएगी। लेकिन फर्स्ट टाइम यहाँ पर आपको इसकी डीप स्कैनिंग ऑन होगी। वैसे अगर इस एप्लीकेशन को आप यूज करना चाहते हैं तो इनकी प्रीमियम सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, इच्छा आपकी है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। अदरवाइज़ आप अदर एप्लीकेशन को भी यूज़ में ले सकते हैं। फिलहाल ये एप्लीकेशन काफ़ी बढ़िया एप्लीकेशन है। I hope अगर आप इंटरनेट को एक्सेस करके इसको यूज़ में लेंगे तो आपकी ये एफियन सेट, ये जो फोटो रिकवरी ऐप है काफ़ी शानदार आपको लगेगा। लेकिन अगर आप डायरेक्टली भी रिकवर करना चाहते हैं तो आपको सिंपली आपको अपनी गैलरी पर जाना है और गैलरी पर भी एक फीचर्स एंड फैसिलिटीज़ होती है जिसको यूज करते हुए भी आप अपने फोटोज़ को रिकवर कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपने इन थ्री डॉट्स बटन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन यहाँ पर आएगा, ये रिसाइकल बिन का। इस रिसाइकल बिन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपके जितने भी फोटोज़ वीडियोज़ पहले भूतपूर्व में डिलीट हो गए थे वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। और अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ को एज ए रिकवर एंड वापस लाना चाहते हैं तो सिंपली आपको सेलेक्ट करना है और वो रिकवर हो जाएगी। जैसे मैं ये एक चीज़ को सेलेक्ट कर रहा हूँ, वन चीज़ मैंने सेलेक्ट करी है, यहाँ एक चीज़ आ गई। अगर मैं दो को करूँगा तो यहाँ दो आ जाएगी। देखिए तो जितनी भी चाहे मैं एक चीज़ सेलेक्ट कर रहा हूँ केवल एजुकेशन पर्पज से, बाकी फिलहाल मैंने खुद ने ही ये डिलीट करे थे। और यहाँ पर ये रिकवर का ऑप्शन आ रहा है, आपको रिकवर पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका फोटोज़ वीडियोज़ यहाँ से रिकवर हो जाएगी। इस तरह से आप भी अपने डिलीट हुए फोटोज़ वीडियोज़ को रिकवर कर सकते हैं। दोनों ही तरीके काफ़ी शानदार एंड काफ़ी बढ़िया हैं। आपकी जो इच्छा, आप जैसा मेथड यूज़ में लेना चाहें वो कर सकते हैं। और सेम यही स्टेप आप अपनी फाइल मैनेजर पर जाकर भी यूज़ में ले सकते हैं। फाइल मैनेजर के अंदर भी रिसाइकल बिन से आप अपने डिलीट हुए फोटोज़ वीडियोज़ फोल्डर्स डॉक्यूमेंट्स को आप रिकवर कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो तो यार इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, नॉलेजेबल वीडियोस के लिए, ज्ञानवर्धक वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो ये वीडियो को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का प्रेम पूर्वक दिल से हार्दिक धन्यवाद। Thank you watching in this video.